कि देश नहीं हो रहा है दोस्त अमीर हो रहा है दोस्त इसका मत्लब यह है कि नाम देश का लिया जाता है कि जोरी दोस्त का मत्लब यह है कि इस देश के भीतर लोगों की जो बास्तविक भालत है उसकी सच्चाई छुपाने की कोशिस की जाती है नहीं है बरिम इसकिन वारा निवात रहे 이हां यह पब्लीक सर्थ scripture घarna रहे है वह संदार विकास किया है तो मेरा मंद को आप पूछ लूँ कि आपने सांदार विकास किया है तो 15 परसंट बेरोजगारी तेलंगा नामे कैसे है पूरे देश में सब्सक्राइब बेरोजगारी तेलंगा नामे कैसे है यह सबाव में आप से पूछा जाता है जब हम यहां आ रहे थे तो हमको खबर नुभी कि हमारी पार्टी के गारी तो कुछ लोगों ने तोड़ दिया है अरे बादू एक बात सुन लो तुम्हारा बॉस जिससे डरता है ना जैसा आता पाप हमको उसी से डर नहीं लगता है इसी लिए ये गुंडा गर्दी अपने पास रखना जहां जाते हैं सीने में आग लेकर के जाते हैं मुहपत है हमारा लोगों के परती तुम्हारी गुंडा गर्दी से हम दरने वाले नहीं है अगर एक भरवरी को ये दो लाख लोगों को रोज़गार देने के लिए नोटिफिकेशन जारी नहीं करेंगे तो आप सब हमारे साथ चलिएगा इनके घर का सीसा हम पूरें इनके खिनाफ हम करेंगे अपने मुखमंत्री के खिनाफ हम करेंगे आपके हक और अधिकार के लिए ये हमारी पट्टी बनता है पैसा लेते हैं हेलिकॉप्टर लाते हैं पैसा लेते हैं बिल्डिंग बनाते हैं पाइशा लेते हैं एयरपोर्ट वेलवे तमाम चीज़ां जो हम के खाते में पहुंचाते हैं इसलिए हम देश की आम आवाम को आख खोल करके जागना पूरे हैं अगर हम जंदा के सवाल को जिता हैं तो हो सकता है कि अगली पाइटिया करते कहें कि हम सारे 300 में सरेंडर देना शुरू करते हैं तो मैं कहता हूं कि वो अपने बान बच्चों के बारे में सोच आप अपने जीवन भाणतuki आप और आप देख रहे हैं देश-लाइव देश की आवाज तो इसी कौन जी परिस्थिती आन पड़ी इस देश में कि हमारे जैसे हजारों लाखों नौजवानों ने एक राजमतिक हैसला लिया है वो जरूरत ये आन पड़ी कि हम समने इभानदाजी से एक बात नहसूस की है आप यह बात चाहे किसी भी पार्टी से जुड़े सरस्य हो चाहे आप भाजपा से जुड़े हो चाहे टी आरेस से जुड़े हो M.I.M. से जुरे हो या C.P.I. से जुरे हो आप किसी पार्टी से जुरे हुए हो गए इस देश के लोगों ने पिछले कुछ महीनों और सालों में एक बात महसूस किये हैं महसूस यह किया है कि इस देश में कैसा मेता है जो खुले तोर पर धन्ना सेशू सी छूट के खिलाफ बनता है कि सियाशत के लिए फाइदा क्या होगां और नुक्सान क्या होगा अगर किसी पे उपड़ अत्याचार हुआ हो तो उसका लिवास नहीं देखता है उसका जाग नहीं देखता है उसका धरम नहीं देखता है उसका मज़व नहीं देखता है एक ऐसा नेता है जो कौर्वों के बीच में अभिमन्यों के तरह चक्रणतोर में की कोशिश कर रहा है उस नेता का नाम राहुल गानी है और यह बाद आप आज किसी से भी प्लीच लीजिए बहले वो कॉंग्रेस का वोटर ना हो भले वो किसी जमाने में कॉंग्रेस का विरोधी रहा हो लेकि कहीं न कहीं आज यह बाद हर कोई मानने के लिए तैयार है कि जब पूरी दिनिया को बाद सिर्फ हिंदुस्तान की नहीं है जब पूरी दुनिया को नफरत की आज में जलाने की कोशिश की जारे है जब नहिलाओं और बच्चों के ऊपर अत्याचार किये जा रही है आम लोगों के साथ आए दिल शोशन होता है उनको उनकी जिन्दगी की बुनिया भी जरूरतों से मरहूम किया जाता है पूरी दुनिया को नफरत के आज में जलाने की अगर साजिस की जा रही है तो साथ इसके खिलाफ अगर महबत की बात कोई कर रहा है तो उस लक्ति का नाम राहूल गानी है उस पास अर्थ रुबस्था बंगी को तयार है देश की एकॉनमी पांच ट्रिलियन की होने वाली है अगर देश की एकॉनमी पांच ट्रिलियन की हो रही है तो मेरा एक सीधा सवाल है कि वो असी कडोर लोग कौन है जो पांच किलो अनाज के लिए लाइन में लगे हुए है हमारा ये सीधा सवाल है इसका मतलब ये है कि देख नहीं हो रहा है दोस्त अमीर हो रहा है दोस्त इसका मतलब ये है कि नाम देश का लिया जाता है कि जोरी दोस्ता म pendulum इसका मतलब ये है कि इस देश में बहुतर लोगों की जो बाश्तविक हालत है उसकी सच्चाई छुपाने की कोशिश की जाती है आज देश की हालत यह है कि 45 साल में देश में सबसे ज़्यादा बेरुजगारी है एक घंटे से कम समय में देश के किसी ना किसी कोने में कोई नौजवान आत्म हद्या करके अपनी जान गवा देता है आए दिन सेकरों हज्जारों किसानों को आत्म हद्या करनी पड़ती है करजा लेकिन किसका माफ किया जाता है एक लाग पच्छतर हज्जार करोर रुपया नेताओं के बड़े बड़े दोस्तों का करजा माफ किया जाता है तो है हमारी जनका है हमारी आवाम आपको ये सोचना परेगा कि अगर इस देश के धन्नास सेथों का करजा माफ किया जा सकता है तो देश के किसानों का भी धन्नास सेथों को मिल सकता है तो हमको 200 unit बिजली फ्री क्यों नहीं मिल सकती है हमको 200 unit बिजली फ्री क्यों नहीं मिल सकती है हम यह सवाल पूछना चाहते हैं यहां कई सारे लोग बिचे हुई है अगर सुझी को नहीं मिल सकता है अगर टीचर को मिल सकता है तो बेंक में काम करने वालों को क्यों नहीं मिलेगा मैं कहता हूँ कि जिसको आप पोर्ट दे रहे हैं अगर उसको सारी सुधा दे सकते हैं तो दुकानदारों को सुधा क्यों नहीं दे सकते हैं आम आवाम को सुधा क्यों नहीं दे सकते हैं यह हमा तरही राज की विजियासत हमको समझ में आनी शुरू हो जाएक राज की हालत क्या है राज की हालत ये है कि इस राज को बनाने पेलिए संघर्स किया गया एक कमिटी थी जिस कमिटी का नाम था Joint Action Committee और वहगा Joint Action Committee थी उसमें रहने वाले लोगों ने उसमें सामें लोगों ने द मन्स से मैं उन सहीदों को सलाम फेस करता हूँ उनको जो है अपना वो जो बलिदान दिने हैं उसके लिए मैं उनके परती अपना आवहार बित करता हूँ लोगों ने जान दवा करके यह राज्ज लिया बाद के रास्टे टांग्रेस की सरकार थी और सिर्मति सुनिया गांधी महत्तिने इस मफ्ताओं को सुश्डार किया कि तेलंगाना राज्ज बनेगा। मैं आप सब लोगों को याद दिलाना चाहता हूँ है हैदराबाद को लेकर के बरी मसक्कत हो रही थी कि हैदराबाद का क्या होगा कुछ लोग कह रहे थे कि हैदराबाद को चंडी कर बना दिया जाएगा हेदराबाद तेलंगाना के साथ रहा और आज के गेट में हेदराबाद दुनिया का समसे महतुपूर्ण आईटी सेंटर है मेरा एक सिधा सवाल है इस तेलंगाना को बनाने पीछे को मकसद था नीलू नीदलू नियमा मतलब पानी पैसा और रोजगार मेरा एक सिधा सवाल है यह नीलू नीदलू नियमा कालू के सिध्यान पे बना हुआ क्यलंगाना आज उसकी हकिकत क्या है आज उसकी हकिकत यह है कि हैदराबाद दुनिया का सबसे बड़ा आईटी सेक्टर का हब है लेकिन के लंगाना के को रोजगार नहीं है नियमा कालू की बात करने वाले लोगों से पुछना चाहिए कि आप में पिछले 9,000 में कितने लोगों को रोजगार की जाल है मात्र सकतर हजार तेलंगाना पुलिस की बहाली को छोड़ करके कोई भी बहाली नहीं की गई है ना ग्रूप वन की ना ग् माता है पहले को एकजाम का नहीं है तो प्यपर ही हो जाता है अरे यह पबलीक सर्विस कमिसर्जों वाला ऑफीस चला रहे हैं तो गटरा या कि बार-बार नीख हो जाता है कि एक नेता भाशन दे रहे थे तो मेरा मन किया उसे पूछ लूँ कि आप में अगर सांदार विकास किया है तो 15% बेरोज़दारी तेलंगा नामे कैसे है पूरे देश में सबस्यादा बेरोज़दारी तेलंगा नामे कैसे है यह सवाल में आपसे पूछा जाता हूँ इसी दिए आज जो मैं आपके बीच आया हूँ तो मेरा सीधा एक बात है आपसे हमारा ना ना खुद कैरियर बनाने का प्लान है और ना किसी के कैरियर से हमको कोई लेना देना है एक ही बात है कि सच की पैदाईस है सच बोले ले और सच के लिए लड़ते लड़ते अपनी जान लबा देंगे आपके बीच अगर आए हैं तो आपके हभूट के लिए आए हैं और आपकी जो समस्या है उन समस्याओं को उठाना हमारी जिम्मेवारी है लेकिन जब हम यहां आ रहे थे तो हमको खबर मिली कि हमारी पार्टी के गारी को कुछ लोगों ने तोड़ दिया है अरे बाबी एक बात सुन लो तुम्हारा बॉस जिससे ड़ता है जैसा का पाप हमको उसी से डर नहीं लगता है इसी लिए यह गुंडा गर्दी अपने पास रखना जहां जाते हैं सीने में आग लेकर के जाते हैं मुहपत है हमारा लोगों के परती तुम्हारी गुंडा गर्दी से हम दरने वाले नहीं हैं और यह याद रखना कि एक वार जंता ने अगर बदलने का पन बना लिया तो फिर बदला को कोई रोग नहीं सकता है वो बदला होई करके रहता है इस बात को याद रखना कि इस देश का इतिहास यह है कि मुख मंतरी और पढ़ान मंतरी को भी अपना चुनाओ हारना पड़ा है इस देश का इतिहास यह है कि जब तक आम लोग किसी बात को इग्नोर करते रहते हैं तो तुम अपने आपको ताकत बर समझ सकते हो लेकिन इस देश की आवाम जिसने अगर यह तैय कर लेती है तो जब अंग्रिजों का राज नहीं रहाना तो तुम्हारे बाप का राज भी नहीं है कि आम लोगों का मुद्दा पुनर अस्थाफिक हो अगर राजमीति बीमस हो तो इस पार्ट पे हो कि लोगों को रोजी रोजगार कैसे मिलेगा सिख्चा का अधिकार कैसे मिलेगा लोगों को मकान कैसे मिलेगे सरकें कैसे बनेगी टैक्तिरिया कैसे खुलेगा रोजगार के साधन कैसे बढ़ेंगे और तमाम धर्म और जाती के लोग मिलकर के समाज में अच्छे से कैसे रहेंगे मुहब्बत से कैसे रहेंगे हमको यह अस्थापित रहना है और मैं आप लोगों को यह कहना चाहता हूँ कि चाहे आप करनाटका की बात कर लिजिए चाहे आप राजस्थान की बात कर लिजिए चाहे आप च्छतीस दर की बात कर लिजिए हम हमारी पार्टी इस देश में बेंखरिजम को लेकर के कल्यानकारी योजनाओं को लेकर के सीरियस है इसलिए जो वादा हम आप्षक कर रहे हैं वो सिर्फ वादा नहीं है अगर हम आपको कह रहे हैं कि तेलंगाना में 200 उनिट फिजली फिडी मिलेगी मतब हमारी सरकार आएगी तो फिजली फिडी मिलेगी इसको कोई नहीं बदल सकता है अगर हमने कहा कि ओल्ड पंसन स्कीम लागू होगा मतब ओल्ड पंसन स्कीम लागू होगा अगर हम कह रहे हैं कि 500 में सेलेंडर मिलेगा तो 500 में सेलेंडर मिल रहा है जहां हमारी सरकार एक वाम 500 रुपे में सरेंडर दे रहे हैं इसलिए हम आप तमाम लोगों से यह अपील करना चाहते हैं कि जो मॉडल हम करनाटक में लेकर के आए है जो मॉडल हम राजस्थान में लेकर के आए है आप लोगों को यह जानना चाहिए कि राजस्थान में 25 लाख तक का इलाज सरकार मुफ्ट दे रही है और इस बार हमने ये क्या दिया है कि 50 लाख तक का जर्चिरंजी भी योजना के तहब लोगों को इलाज मुफ्ट देंगे और खास करके मैं अपने नौजवान साथियों से कहना चाहता हूँ रे दोस्त नेता का बेटा नेता बन जाता है मुख मंत्री का बेटा मुख मंत्री बनना चाहता है प्रधान मंत्री का बेटा प्रधान मंत्री बनना चाहता है तो मस्तर का बेटा कम से कम मस्तर ही बन जाए पुलिस बाले बच्चा कमसे कम पुलिस बाला ही बन तो अपने लिए राजनिती कर रहा है तो अपने लिए राजनिती कर रहा है तो अपने लिए राजनिती कर रहा है यह मेरे देश के नौजवानों आप भी अपने लिए राजनिती कीजिए और इस देश के संभिधान में ने सब को वराबनी का हग दिया है और मुखमंत्री के बेटा का बोट भी एक होता है होता है तो वेधकी तामत आपके हाथ में है और आपके हाथ में है तो आप यह सुनिश्चित कीजिए कि केलंगाना में समय पे एक जाम हो और हमारी पार्टी ने बार्टे रास्ते कॉंग्रेस ने फैसला लिया है कि तीक नारी को जब आप सरकार बदलेगे तो तेलंदाना में सरकार अभी तक जॉब कलेंडर नहीं लेकर के आई है हमारी party job calendar में गरने आई है कि एक भरवरी को हम notification जारी करेंगे और faith wise group 1, group 2, 3, group 4 का exam ले करके हर साल 2 लाख लोगों को रोजगार देने का काम करेंगे यह हमारी प्रतिपता है अगर एक भरवरी को ये 2 लाख लोगों को रोजगार देने के लिए notification जारी नहीं करेंगे तो आप सब हमारे साथ चलिएगा इनके घर का सीसा हम फूरेंगे इनके खिलाफ हम करेंगे अपने ही सब्सक्रार के खिलाफ अपने मुखमंत्री के खिलाफ हम करेंगे आपके हक और अधिकार के लिए यह हमारी प्रतिपता है जनते हैं लोग तंक को न थोड़ा हम लोग भी टेकन फर ग्रांटेट लेंगे जब तक बिया नहीं होता है तब तक रात को दुद्दु घंटा फून पर आई लव यू क्या खाई लिग मन नहीं लग रहा है अज जिवरी साथी हो जाती है तो काम के लिए बहार लेकिले हैं अकाम से लवट से हमें थोड़ा अपने दोस्त के पास चले गए है बैठे हों के हैं चाई पीड़ नहीं है उधर से फोन आया कहा है लेट हो गया आये नहीं रखता है अरे लखो फोन काम में में अभी करते हैं ना टेकें फ़र ग्रांटर् मतली जिये छोड़के चली जाएडी तब पता चलेगा लोग कंत्र को जमूरिएद को टेकंट फ़र реas किसी को नहीं लेना चाहिये अगर जबता लेती है थो नेदा थेकेंटपाने लेना उसी लिए मटा जी रोटी बनाती है बनाती है ना तो रोटी को समय के पलटना पड़ता है ना नहीं पलटते है तो क्या होता है जल जाएगी ना नौ साल से आपने रोटी नहीं पढ़ती है इस राज जमें नहीं पढ़ती है नहीं पढ़ती है ना तो पढ़ती इस बार रोटी मालक्षमी वजना के जाथ इस बार रोटी पढ़ती जिए सरकार बदल दीजिए और अगर आपने सरकार बदलने का मन बनाया है सब्सक्राइब ने बताईए अगर आपने मन बनाया है तो आप सरकार पलतना चाहते हैं सरकार पलतना चाहते हैं तो आपसे आख़ी अपीन है यह मत देखिए कि कंडिडेट कौन है और मैं आप को इस बात कह देता है कौंग्रेस पार्टी कि लाई किसी पार्टी के खिलाफ रही है कौंग्रेस पार्टी ना हमाईयम के खिलाफ लगई है ना बियारस के खिलाफ लगई है कॉंग्रेस पार्टी आज के दौर में इस देश में नफरत के खिलाफ लगए कॉंग्रेस पार्टी आज के दौर में इस देश में गडीवी के खिलाफ लगए कॉंग्रेस पार्टी आज के दौर में इस देश में उस मॉडल के खिलाफ लग रही है कि एयरपोर्ट पोर्ट सब कुछ अपने दोस्त का वो कहते हैं तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा यह कहते हैं तुम मुझे चन्दा दो मैं तुम्हें घंदा दूंगा पैसा लेते हैं ठीकट बेचते हैं पैसा लेते हैं हेलिकॉप्टर लाते हैं पैसा लेते हैं बिल्डिंग बनाते हैं पैसा लेते हैं एयरपोर्ट रेलवेग तमाम चीज़ें जो हैं के खाते में पहुंचाते हैं इसलिए हम देश की आम आवां को आँख खोल करके जागना प होते आप अगरव अपने अपने टैक्स के पैसे सरकारी कॉलेज्ट नहीं मनवाय होते तो हमारा जैसा लोग भीएजडी नहीं कर बाते हैं तो हमारा नमत खाए हैं तो हम आपकी नमक अदाइगी करने के लिए आपके बीचाए हैं और आपकी नमक अदाईगी करते हैं मैं आपसे यही अपील करना चाहता हूँ कि कैंडिडेट मत देखिए अगर आप बदलाव चाहते हैं तो आप यह समझ लीजिए कि जैसे भूंद भूंद से धड़ा वड़ता है जैसे इत इत को जोड़ने से मकान बनता है वैसे एक एक इधायत को जिदाने से मकान बनता है यह अपी में आपके परियों चाहता है अगर आप चाहते हैं कि केलंडाना में परिवर्तन हो तो हमारा आपसे आगरह है कि आपको अगर MIR को वोट नहीं देना है तब भी आपके पास कॉंग्रेस का उप्षन है अगर आपको BGP को वोट नहीं देना है तब भी आपके पास कॉंग्रेस का उप्षन है अगर आपको BIRS को वोट नहीं देना है तब भी आपके पास कॉंग्रेस का उप्षन है और इस option को अगर आप जिताएंगे तो सिर्फ तेलंगाना में नहीं पूरे देश में ये message जाएगा जैसे हमको प्रेट करके भाज़पा भी बोलने लगी है कि हम सारे 400 रुपय में सेलेंडर देंगे अगर हम जन्ता के सवाल को जिताएंगे तो हो सकता है ँदी आटके कि हम सारे 300 में शुरू करतेंगे तो मैं कहता हूँ कि वह अपने बाल बच्षों के बारे में सोचे ए आप अपने जीवन के बारे में सोचिये आप अपने हिंडरवधिगारके बारे में सोचिये चुनाव इसलिए होता है कि आपके मुद्दों को स्वाल भुगिया जाए चुनाव इसलिए होता है कि आपके मुद्दों पर राजमतिक बिमर्स हो बहस हो चुनाव इसलिए होता है कि पिछला परत्यासी अगर काम नहीं किया है तो उसको हराया जाए, उसको बदला जाए, उसकी जगह पे नए वेक्ति को लाया जाए, इसी बदलाओं के आसा और उहने के साथ, आप तमाम दो इतना गौव से हमको सुने, हमको बोलने का आउसर दिये, धन्यवाद कहते हुए, शुक्रिया अधा कहते हैं अपनी बात को देश और दुनिया की तमाम छोटी और बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना न भूलें और बेल का बटन जरूर दबाएं